हंसडीहा में अपराध पर नियंत्रण को लेकर पुलिस अधिकारियों की बैठक। बैठक में कई थाना प्रभारी रहे मौजूद। अपराध पर रोक लगाने को लेकर हुई चर्चा। मुंगेर में बाढ़ की स्थिति को देखते हुए प्रशासन अलर्ट। डी एम ने किया कटाव रोधी कार्यों का निरीक्षण, अधिकारियों को दिए दिशा निर्देश। गोंडा में सिलेंडर विस्फोट से दहला टिकरी गांव हादसे में दो मकान धाराशायी, मलबे में दबकर आठ लोगों की मौत, सात लोग घायल। दुमका में फर्जी सी बी आई ऑफिसर बनकर ठगी करने वाला आरोपी ठग गिरफ्तार। नौकरी देने के नाम पर आरोपी करता था ठगी। आरोपी से प्रेस I D समेत कई सामान बरामद। नमस्कार, Vip News देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ नुपुर सक्सेना। रुक करते हैं खबरों की ओर। एक तरफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पी एम को पत्र लिखकर कोरोना वैक्सीन फ्री में उपलब्ध करवाने की मांग की है, तो वहीं कांग्रेस ने बाबूलाल मरांडी को केंद्र से बात करने की सलाह दी है। कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता आलोक दुबे ने मरांडी पर तंज कसते हुए कहा कि इनकी जिम्मेदारी बनती है कि वे केंद्र सरकार से वैक्सीनेशन को लेकर बात करें।
कि इस देश में जितनी भी महामारियां हुई हैं उसके टीके बने हैं तो केंद्र सरकार ने हमेशा पूरे देश को निःशुल्क टीका उपलब्ध कराया, चाहे हैजा हो, चेचक हो, मलेरिया हो, पोलियो हो, हर टीका इस देश के नागरिकों को फ्री में दिया गया। आज भी देश की जनता मांग करती है। बाबूलाल मरांडी जी ने कहा कि आपने तो कहा कहा था कि हम अपने राज्य को मुफ्त में देंगे, हाँ देंगे, ये मैंने कहा था। लेकिन आज दुनिया के आगे हाथ फैलाने की स्थिति में किसने छोड़कर रखा है? प्रधानमंत्री जी ने कहा है। आज हमारे देश की जो कंपनियां टीका बनाती हैं, जॉनसन एंड जॉनसन, एक साल के लिए उसके पूरे टीके विदेशी लोगों ने बुक कर लिया है।
वैक्सीन की कमी और रोजगार के मुद्दे को लेकर कांग्रेस द्वारा केंद्र सरकार को घेरने की कवायद पर बिहार प्रदेश बीजेपी ने जोरदार पलटवार किया है। बीजेपी प्रवक्ता डॉक्टर राम सागर सिंह ने कांग्रेस नेताओं पर ताना मारते हुए कहा कि देश की जनता ने बीते सात सालों से कांग्रेस को बेरोजगार बना रखा है। साथ ही उन्होंने कांग्रेस से शासनकाल में लोगों के रोजगार जाने को लेकर भी टिप्पणी की है।
भारत की जनता के द्वारा पिछले साल सात से बेरोजगार बनाए गए राहुल गांधी का टीका की कमी और बेरोजगारी पर सवाल करना बेईमानी है। राहुल गांधी को पता होना चाहिए कि उनके सरकार में ही टीका बनाने की तीन तीन कंपनियों को बंद कर दिया गया था और लोगों को बेरोजगार किया गया था। आप इस टीका की कमी का रोना नहीं रोएं। अगस्त से एक करोड़ टीका रोज लगाने का प्रबंध किया जा रहा है। अपने संगठन के लोगों को कहें कि टीकाकरण में आगे बढ़ करके कंधा से कंधा मिलाकर और हाथ से हाथ मिलाकर भाग लें।
गोंडा के टिकरी गांव में देर रात संदिग्ध हालत में हुए सिलेंडर विस्फोट से पूरा इलाका दहल उठा। विस्फोट के कारण दो मकान पूरी तरह से धराशायी हो गए हैं, जिसमें पंद्रह लोग मलबे में दब गए। वहीं विस्फोट की सूचना पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से मलबे में दबे लोगों को बाहर निकाला। आपको बता दें कि मलबे में दबकर आठ लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है, जबकि सात अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं।
खाए पी के सोई गए, बाटला फट गवा कि का हुई गवा अल्लाह बेहतर जाने।
हाँ। हाँ हाँ। कितने लोग घायल हुए और कहाँ आए हो?
साहब अब तीन लोग तो लइके अइबे के हमहू घायल हैं।
हाँ।
हाँ,
हाँ। और और लोग भी हैं?
और लोग तो सही है साहब, वहीं हॉस्पिटल में हमरे वहाँ नवाबगंज।
कहाँ पे? कोई हताहत भी हुई है?
बस साहब हमें कुछ पता नहीं, हमें नहीं बच्चन का लेके भाग गया है।
हम्म।
इसी खबर पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता मोहम्मद कलीम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मोहम्मद कलीम, सबसे पहले अपडेट दीजिए, क्या वहां पे रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो चुका है या अभी भी कुछ लोग फंसे हुए हैं?
जी निपुर, वहां पे पूरा हो गया है। जो कि मैं बता दूं आपको, पूरा मामला वजीरगंज थाना क्षेत्र के टिकरी गांव का है, जहां पर देर रात सिलेंडर विस्फोट से पूरा इलाका दहल उठा। विस्फोट के चलते दो मकान पूरी तरीके से धराशायी हो गए, जिसमें पंद्रह लोग मलबे में दब गए।
हम्म सी एम योगी ने इस पूरे मामले पर दुख तो जताया ही है, इसके अलावा क्या कुछ मुआवजे का ऐलान किया गया है अभी तक?
विस्फोट नहीं, अभी तक कोई मुआवजे का ऐलान नहीं किया गया है।
हम्म वहां पर अभी किस तरह की हलचल देखने को मिल रही है?
जी मैडम, यहाँ पे हलचल बहुत, इलाके में बहुत।
चलिए, शुक्रिया आपका तमाम जानकारी हमसे साझा करने के लिए। तो यूपी के गोंडा के टिकरी गांव में देर रात सिलेंडर विस्फोट से पूरा इलाका दहल उठा। इस विस्फोट की वजह से दो मकान पूरी तरह से धराशायी हो गए हैं।
बिहार में लॉकडाउन के चौथे चरण की शुरुआत आज से हो गई है। मोकामा शहर में इस लॉकडाउन का व्यापक असर देखने को मिल रहा है। बाजार में खरीदारों की उमड़ रही भारी भीड़ में काफी कमी आई है। साथ ही लोग ज्यादा से ज्यादा अपने घरों में समय बिता रहे हैं। इसके अलावा विधिवत रूप से मास्क और सैनिटाइजर का प्रयोग भी किया जा रहा है। मेरठ में कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए लगातार कोशिशें जारी है और इसी के चलते मेरठ के मेडिकल अस्पताल में पचास बेड के स्पेशल वार्ड की व्यवस्था की गई है, जिसमें वेंटिलेटर, ऑक्सीजन की पूर्ण व्यवस्था रहेगी। वहीं कोई वहीं कई केंद्रों पर दस बेड की व्यवस्थाएं की जा रही है। इस संबंध में यूपी के मुख्यमंत्री का कहना है कि तीसरी लहर से बच्चों को बचाना है, जिसे लेकर स्वास्थ्य विभाग की टीम पहले से ही मुस्तैद हो चुकी है। साथ ही मेरठ के अंदर दो कोरोना पॉजिटिव बच्चे अस्पतालों में भर्ती हुए, जिसमें तीन दिन पहले एक की मौत भी हो चुकी है।
तीसरी लहर को मद्देनजर रखते हुए हमारे सी एच सीज और पी एच सीज आदि को अपग्रेड किया जा रहा है। ऑक्सीजन की सप्लाई हर जगह सुनिश्चित की जा रही है। जिला अस्पताल महिला, जिला अस्पताल पुरुष के अंदर पीडियाट्रिक आई सी यू के दस दस बेड, जिला मेडिकल कॉलेज के अंदर पचास बेड पीडियाट्रिक आई सी यू।
हंसडीहा में हंसडीहा सर्कल इंस्पेक्टर संजय सुमन, हंसडीहा थाना प्रभारी आकृष्ट अमन सहित कई थाना प्रभारियों के साथ अपराध अनुसंधान से संबंधित बैठक की गई। इस बैठक में क्षेत्र में बढ़ते अपराध पर नियंत्रण लाने के विषय में बातचीत की गई। इसके अलावा अधिकारियों को कई दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। यास तूफान के दौरान हुई बारिश के कारण बिहार की नदियों का जलस्तर बढ़ गया है। बड़े जलस्तर के कारण कटाव और बाढ़ जैसी स्थिति को देखते हुए जिला प्रशासन भी अलर्ट मोड पर आ गया है। मुंगेर के डी एम ने प्रशासन की ओर से किए जा रहे कटाव रोधी कार्यों का निरीक्षण किया। साथ ही उन्होंने जल संसाधन विभाग के आपदा प्रबंधन टीम के कार्यकर्ताओं को कार्य संबंधी कई दिशा निर्देश भी जारी किए।
बोकारो में ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को अधिक से अधिक वैक्सीन देने के मकसद से चार मोबाइल वैक्सीनेशन वैन को सिविल सर्जन कार्यालय से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया है। इस मौके पर स्वास्थ्य विभाग के कई चिकित्सक और कर्मी भी मौजूद रहे। हालांकि बोकारो विधायक बिरंची नारायण ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि मुख्यमंत्री से वर्चुअल मीटिंग के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में टेस्टिंग और वैक्सीनेशन को अधिक से अधिक करने के लिए व्यवस्था करने की मांग की थी।
एक्चुअली जाएगी तो अभी ग्रेजुअली सभी जगह, क्योंकि हमें जैसा अनुभव हो रहा है कि जो देहाती क्षेत्र है या जहां लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, उनको मोबाइल में स्मार्ट मोबाइल को ऑपरेट करने में दिक्कत होती है, तो वो रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते हैं और इसीलिए मेरा वैक्सीनेशन का प्रोग्रेस बहुत अच्छा नहीं हो रहा था। तो ये स्टेट गवर्नमेंट से आया निर्देश कि सभी जगह मोबाइल वैन ऐसे इंटीरियर एरिया में ज़रूर भेजा जाए।
कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जब मुख्यमंत्री से विधायकों का संवाद हो रहा था तो मैंने उनका ध्यान आकृष्ट कराते हुए उनसे आग्रह किया था कि मेरे बोकारो विधानसभा क्षेत्र में विशेष करके जो विस्थापित क्षेत्र हैं और जो ग्रामीण क्षेत्र हैं, वहाँ आज भी आवागमन का काफ़ी संकट है। और माननीय मुख्यमंत्री जी, अगर आप मोबाइल वैक्सीनेशन वैन अगर आप निकलवा दें, मोबाइल अगर टेस्टिंग वैन निकलवा दें, तो इससे बहुत सुविधा होगी। और मैं मुझे अच्छा लग रहा है कि आज मोबाइल वैन यहाँ से निकला है।
एन एस यू आई के प्रदेश उपाध्यक्ष इंद्रजीत सिंह की ओर से रांची यूनिवर्सिटी में तालाबंदी कर दी गई है। वहीं दुरंदा कॉलेज के हुए मामले को लेकर रांची विश्वविद्यालय के गेट के सामने विरोध प्रदर्शन किया गया। आपको बता दें कि एन एस यू आई अपनी दो मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहा है। उनकी पहली मांग ये है कि ऑफलाइन फॉर्म के बदले ऑनलाइन फॉर्म की सुविधा की जाए। वहीं दूसरी मांग है कि कोरोना काल को देखते हुए लेट फाइन ना किया जाए।
का मामला है ये। कल कॉलेज के तरफ से नोटिफिकेशन दिया गया कि इन लोग को फॉर्म भरना है। इस कोरोना काल में जो पूरे झारखंड में हर जिले में छात्र रहते हैं, कोई बोकारो है, धनबाद है, दूर दूर जिलों में रहते हैं। कल वो लोग किसी तरह कॉलेज पहुंचे फॉर्म भरने के लिए, तो कॉलेज में फॉर्म भरने के नाम पे उन लोगों से लेट फीस का फाइन मांगा जा रहा है प्रत्येक स्टूडेंट से। अब ये बताइए कि इस कोरोना काल में एक तो सब यहाँ फीस देने में असमर्थ है और आप ऊपर से यहाँ पे फाइन मांग रहे हैं, कहाँ से ये जायज़ है? हम लोग दो मांगों को लेकर कल भी कॉलेज में प्रदर्शन किए थे। हम लोगों ने बोला था कि ऑफलाइन मोड के को कैंसिल करके यहाँ पे ऑनलाइन फीस जमा करने की सुविधा दी जाए।
चास में गाइडलाइन के विपरीत खोली गई दुकानों को बंद करने गई चास पुलिस के साथ दुकानदारों ने बहस की। वहीं पुलिस ने दुकानदारों से दुकानों को बंद करने की अपील की थी, लेकिन दुकानदारों ने इस अपील को ठुकरा दिया और कहासुनी करने लगे। जिसके बाद मामले की सूचना चास पुलिस को दी गई और उसके बाद कई अधिकारी मौके पर पहुंचे और सभी दुकानों को बंद कराया गया। हालांकि इस दौरान पुलिस को कड़ी मशक्कत का इस्तेमाल करना पड़ा।
प्रशासन और दुकानदार के बीच का कोई मामला नहीं था। सारे दुकानदार लोग गलतफहमी में दुकान खोल दिए थे। हम लोग आकर के फिर उनको सरकार के गाइडलाइन का आ, हवाला देते हुए उन लोग से अनुरोध किए, सब लोगों ने फिर से दुकान अपना अपना बंद।
आम के लिए मशहूर मुंगेर में इस बार फिर मालदा आम की अच्छी फसल देखने को मिल रही है। ये अच्छी फसल किसानों की खुशी का सबब बन रही है। जहां एक ओर यास तूफान के कारण बिहार के कई हिस्सों में फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है, तो ऐसे में मुंगेर में सही सलामत बची आम की फसल किसानों को काफी राहत पहुंचा रही है।
ये है मालदा आम की कि ये पहाड़ी इलाका है, लाल मिट्टी है, इस वजह से यहाँ का जो मालदा आम खास तौर पे होता है, पूरे भारत में बहुत ऐसा स्टेट है जहाँ जाता है। बहुत मीठा आम है और इसका गुट्ठी जो होता है पतला होता है, इसमें रस होता है ज़्यादा, रसीला आम होता है, सन नहीं होता है, जिससे मान लीजिए आम का जो डिमांड होता है बहुत जगह मालदा आम का डिमांड होता है।
आम बहुत फेमस है और यहाँ की मिट्टी जो है लाल मिट्टी के वजह से बहुत रसीले आम होते हैं। और यहाँ मतलब है क्या कि मुंगेर से बाहर भी आम जा, जाता है। और जो है लॉकडाउन के वजह से यहाँ का माल बाहर नहीं जा रहा है, गाड़ी का आवागमन नहीं हो रहा है, इसी लेकर के थोड़ा हम लोगों को बहुत दिक्कत हो रही है।
दुमका पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर पाटनपुर गांव से एक फर्जी सी बी आई अफसर को गिरफ्तार किया है। बता दें कि पुलिस की गिरफ्त में आए व्यक्ति ने सी बी आई अफसर बनकर कई लोगों को नौकरी देने के नाम पर लगभग डेढ़ लाख रुपए की ठगी की थी, जिसकी सूचना ग्रामीणों ने पुलिस को दी और उसके बाद पुलिस की ओर से छानबीन के दौरान फर्जी सी बी आई ऑफिसर बने व्यक्ति की गिरफ्तारी की गई। वहीं आरोपी के पास से पुलिस का लोगो लगी लोगो लगी एक स्कूटी सहित press I D card, Aadhaar card समेत कई सामान बरामद किए गए।
का काम कर रहे हैं। एक सूचना मिली कि मसलिया थाना क्षेत्र में एक व्यक्ति सी बी आई का अफसर बनाकर कुछ दिन से ठगी का काम कर रहे हैं, जो अपने आप को सी बी आई सी बी आई का अफसर बता रहे हैं। इस सूचना पर पुलिस अधीक्षक महोदय के आदेशानुसार एक टीम गठन कर उसका छापामारी किया गया, वो जांच पड़ताल किया गया। उस आदमी को बारे में जब हम लोग जांच पड़ताल पूछताछ किए तो हर जगह से यही सूचना मिली कि कई जगह पर वह व्यक्ति अपने आप को सी बी आई का अफसर बता के और दुकान वाले से, गाड़ी वाले से, ऑटो वाले से ठगी का काम कर रहे हैं।
मधुबनी में बैंक कैशियर पर फर्जीवाड़ा करने का मामला सामने आया है। ये मामला हरलाखी थाना क्षेत्र के विशौल गांव स्थित सरकारी बैंक का है, जहां ग्रामीण महिला ने कैशियर पर के वाई सी के नाम पर कई दफा सिग्नेचर करवाकर साढ़े सात लाख रुपए निकाले जाने का आरोप लगाया है। इस मामले का पता तब चला जब महिला घर बनवाने के नाम पर पैसे निकालने के लिए बैंक गई। वहीं अब महिला ने इस मामले को लेकर बैंक के बड़े अधिकारी को लिखित शिकायत देकर कार्रवाई की भी मांग की है।
हमें भी ये कंप्लेन हमारे आंचलिक कार्यालय से पता चला है और वहाँ से शिकायत आई है कि इस पर क्या है मैटर, आप संज्ञान लेकर इसका डिटेल्स हमारे आंचलिक कार्यालय को प्रेस करें। तो हम उनका जो भी निकासी है उसका एंट्री बाय एंट्री जांच कर रहे हैं और जो भी इसका होगा जांच आपको बाद में डिटेल्स बता दिया जाएगा।
वहाँ से मैं कमा कमा के पैसा मैं डालता था बैंक में, तो भेजता था। जब इधर मैं आया साढ़े तीन साल पे तो यहाँ देखा बैंक में पैसा ही नहीं है। मैं घर बनाने के लिए आया था, मैं मेरे हिसाब से सात आठ लाख रुपया इधर था, इसलिए मैं आया था घर बनाने के लिए। मैं यहाँ आके देखा तो एक भी पैसा नहीं है बैंक में, सिर्फ पचास हज़ार रुपया मैं देखा उसमें बैंक में है। तो मैं स्टेटमेंट लेने गया तो उसका बैंक का कार्यकर्ता भी हमको भगा दिया धुतकार करके। दो चार दिन जाके तो एक दो आदमी लेके गए, इसके बाद हमको स्टेटमेंट निकाल के दिया, स्टेटमेंट निकाल के दिया। फिर बाद में कार्रवाई किया तो कभी दस आदमी आता है कोई धमकाने के लिए, कभी बीस आदमी आता है, ऐसे करके आता है और धमका के चला जाता है।
इसी खबर पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अमरदेव ठाकुर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अमरदेव, ये पूरा मामला क्या है जिसमें बैंक कैशियर द्वारा फर्जीवाड़ा का आरोप लगाया उस पर?
के हर हरलाखी के बिसोल गांव में ये फर्जी बाड़ा का मामला बैंक कैशियर के द्वारा आया है। जो महिला ने आरोप लगाया है कि बैंक के कैशियर ने लगातार घर पर भी आकर के, बैंक में बुला करके, फिर ये जो आधार नंबर के लिंक नहीं है, ये सब कह करके उस महिला को बुलाते थे और विड्रॉल पर सिग्नेचर लेकर, अंगूठा का निशान लेकर के उनसे ये कह के भेज दिया जाता था जो अभी लिंक नहीं है, अभी आपको पैसा नहीं मिलेगा।
हम्म
ऐसे करके सारा पैसा उनका निकाल लिया गया है।
हम्म
जब ये बात मूर्ख माने महिला जो थी सो अनपढ़ थी, महिला समझ नहीं पाई। जब उनके पति दूसरे देश से जब अपने घर आए घर बनाने के लिए, तब बैंक में जाकर के पैसा निकालने की जब गए तो देखा वहां जो एक भी पैसा नहीं है। करीब साढ़े सात लाख रुपया उन्होंने भेजा था, जिसमें पचास से पचपन हजार रुपया उसमें मात्र था। उसके बाद इन्होंने बैंक में कई बार कहा जो कि भाई मेरा पैसा क्या हुआ, लेकिन बैंक के अंदर में कर्मियों ने उनके साथ भी बदतमीजी की, वहां से निकाल दिया। और ये कह करके धमकी भी उन्होंने आरोप लगाया है, जो बैंक कर्मियों के द्वारा धमकी भी दिया जा रहा था जो पचास हजार लाख रुपया लेकर के इस मामला को सलट ले, लेकिन उन्होंने कहा नहीं ऐसा नहीं होगा, जो मेरा पैसा है वो हमको चाहिए।
बैंक प्रशासन की तरफ से कुछ कार्रवाई की गई है, कुछ बयान सामने आया है?
लेकिन इतना जी बैंक के जो प्रबंधक मैनेजर हैं उन्होंने कहा जो इसका जांच चल रहा है, जांच करने के बाद इस मामले का पूरा बात सामने आ जाएगा, अगर गलत होगा तो इस पर कार्रवाई की जाएगी। जी
ये कौन सा बैंक है सरकारी, इसका कुछ नाम पता चल पाया है?
हाँ, बिसोल हरलाखी के बिसोल गांव में बैंक ऑफ इंडिया नाम की बैंक है, जिसमें कैशियर द्वारा ये फर्जीवाड़ा का आ, काम किया गया है। महिला ने जो आरोप लगाई है, जो कैशियर के द्वारा ये फर्जीवाड़ा का काम किया गया है। अब देखना ये है कि बैंक मैनेजर और ये कैशियर इस दोनों इसमें मामले में शामिल हैं या क्या है, लेकिन बैंक मैनेजर ने इतना जरूर कहा जो कि इस मामले की जांच चल रही है, जांच आने के बाद ही इस पर खुलासा हो पाएगा।
चलिए, शुक्रिया आपका तमाम अपडेट हम तक पहुंचाने के लिए। हंसडीहा थाना क्षेत्र के नोनीहाट गांव में छेड़खानी के मामले में एक युवक को गिरफ्तार किया गया है। युवक और युवती नोनीहाट क्षेत्र के रहने वाले बताए जा रहे हैं। खबरों की माने तो युवती ने हंसडीहा थाने में मामले में आवेदन दिया था, जिसके आधार पर पुलिस ने फौरन कार्रवाई करते हुए उस युवक को धर दबोचा।
शाहजहांपुर में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है, जहां एक ट्रक ने तीन युवकों को कुचल दिया, जिससे दो लड़कों की मौत हो गई है, जबकि एक लड़के को गंभीर हालत में जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। इस घटना के बाद ट्रक चालक ट्रक छोड़कर फरार हो गया। वहीं पुलिस ने ट्रक को कब्जे में लेकर आगे की जांच शुरू कर दी है।
और जो सड़ा गाँव उसके आगे पाँच किलोमीटर सड़ा गाँव है, बाहर वापसी आ रहे थे, बारात ठेली के साथ आ रहे थे, अकेले मारे वो आए नहीं थे तो ठेली के साथ वो चले आए नहीं तो पीछे ट्रक आ रहा था, उन्हें पीछे गेट मार दी।
कितने लोग घायल हुए इसमें?
दो बच्चे खत्म हो गए, एक बच्चा घायल है।
निगोही से हमारे पास रात में तीन एक्सीडेंटल आ गए थे, तीनों बच्चे थे। एक की तो घटनास्थल पर मृत्यु हो गई थी, उसकी बॉडी मर्चरी में रखा दी गई पोस्टमार्टम के लिए, और एक काफ़ी गंभीर अवस्था में लाया गया था जिसकी इलाज के दौरान उसकी मृत्यु हो गई, उसकी बॉडी मर्चरी में रखा दी गई पोस्टमार्टम के लिए। तीसरा जो बच्चा है उसका जो है ट्रीटमेंट किया जा रहा है।
लखनऊ वाराणसी हाईवे पर ट्रेलर और ट्रक में भीषण टक्कर हो गई। इस हादसे में जहां ट्रेलर चालक की इलाज के दौरान मौत हो गई, वहीं दो अन्य लोग घायल हैं, जिनका इलाज जिला अस्पताल में किया गया। वहीं एक युवक की हालत गंभीर देखते हुए उसे लखनऊ रेफर कर दिया गया है।
अंतर्गत भदैया के पास एक ट्रेलर और एक ट्रक में टक्कर हो गई है हो गई थी, जिसमें एक व्यक्ति को जिला चिकित्सालय ले आ गया, उनकी मृत्यु हो गई, दो लोग घायल हैं, उनका इलाज जिला चिकित्सालय में चल रहा है। जो भी इसमें विधिक कार्रवाई है वो सुनिश्चित की जा रही है, उनके परिजनों को सूचना दे दी गई है, अन्य जो भी कार्रवाई है वो सुनिश्चित कराई जा रही है।
बिहार में शराब तस्करी पर रोक लगाने के लिए पुलिस लगातार रूप से प्रयासरत है। धरपकड़ की इसी कड़ी में पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। बता दें कि मिली सूचना के आधार पर वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस ने वैन से बड़ी मात्रा में हरियाणा निर्मित शराब बरामद की है। साथ ही इस दौरान पुलिस ने एक युवक को भी गिरफ्तार किया है, जबकि एक युवक भागने में सफल रहा।
बिहार में अपराधियों का आतंक सर चढ़कर बोल रहा है। अपराधियों के उत्पात का ताज़ा मामला भागलपुर के नवगछिया से सामने आया है, जहां तीन बाइक सवार अपराधियों ने किसान की गोली मारकर हत्या कर दी। इस घटना में किसान की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। घटना के पीछे का कारण आपसी रंजिश बताया जा रहा है। हत्या की सूचना पर नवगछिया एस डी पी ओ दिलीप कुमार और सर्किल इंस्पेक्टर अमर विश्वास ने मौके पर पहुंचकर शव को अपने कब्जे में ले लिया है।
परिजन कुछ भी बताने से कतरा रहे हैं और कुछ भी स्पष्ट बता नहीं रहे हैं, लेकिन जो पता चला है कि कुछ इनका आपसी लड़ाई झगड़ा है गांव में, दुश्मनी है किन्हीं से। और अभी तो जांच के बाद पता चल पाएगा। लेकिन एक
पहले भी इसके परिवार से एक पुत्र इसका मर्डर केस में जेल में है।
हाँ, इन केस में जेल गए हैं और कुछ दिन पहले ही एक लड़के का मर्डर हो गया था, उसमें उनकी संलिप्तता आई थी तो जेल गए थे।
पटना सिटी के बाईपास थाना के तहत पिकअप वाहन ने ट्रक में जाकर टक्कर मार दी, जिसके बाद पिकअप वाहन का चालक बुरी तरह वैन में फंस गया। वहीं पिकअप वाहन का चालक अपनी जान बचाने के लिए लोगों को आवाज़ देने लगा, जिसके बाद ट्रैफिक पुलिस के अधिकारी और पुलिसकर्मी पिकअप वाहन के चालक को बचाने के लिए लगातार कोशिश कर रहे हैं। वहीं बीस मिनट की मशक्कत के बाद सकुशल ड्राइवर को बचाया गया। सड़क पर हुई दुर्घटना के बाद यातायात पूरी तरह से प्रभावित हो गया था।
आपको कंटेनर में धक्का मार दिया है, दौड़ के आगे वहाँ से आए, ड्यूटी छोड़ के देख रहा है कि यहाँ फंसा हुआ है, उसको साबल से और एथी से करके उसको निकाले।
कौन फंसा हुआ था?
हाँ, ड्राइवर फंसा हुआ था, ड्राइवर हाँ कैसे निकाला?
कौन फंसा हुआ था? ड्राइवर का भी ले लो ना इनका। कैसे निकला? कैसे निकाला गया?
पिकअप के रस्सा बांध कर और उसको साबल से मार के उसको किसी तरह उसको निकाल तो दिया गया।
चलिए फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Vip News. नमस्कार।